नमस्कार मैं हूँ पूजा गुपता और आप देख रहे हैं नीज़ फोर विहार सारण जिला के तरहिया थाना छेत्र के चांदपूरा गाउं में पूर्व हत्या के मामले में आरोपी को गिरफतारी नहीं होने पर ग्रामीनो ने किया थाना का घेराओ पूर विवाद में मैनेजर महतों का हत्या हो जाने के बाद भी मुखे अवियुक्त विकास कुमार महतो एवं साविर हुसेन का गिरफतारी नहीं होने के कारण आक्रोसित ग्रामिनों ने थाना परभारी पर लिपा पोती का आरोप लगाते हुए थाना पर घंटो हंगामा करते रहें ग्रामिनों का कहना था कि हत्या के 40 दिन बाद भी आरोपी को नहीं पक्रा गया जिस वज़ा से ग्रामीनों ने हंगामा करते हुए थाना परभारी पर लिपा पोती का आरोप लगाते नजराएं। दरासल यह मामला बुधवार की दोपार तरहिया थाना छेतर के चांदपूरा गाउं की है। जहां पर दो पक्षों के बीच हुई मार पीट में एक पक्ष के लोगों ने धाय धाय फाइडिंग करते हुए छे लोगों को गोली मार दी जिसमें मौके पढ़ी मैनेजर महतो की मौत हो गई थी। इस कांड में तीन लोगों की गिर्फतारी भी हुई है और मुखे आरूपी विकास कुमार महतो सावी हुसेन फरार चल रहे हैं। इस मामले में हत्या के घर वालों ने थाना परभारी पर लिपा पोती का आरूप लगाया। दरसन हांगामा वाले ये सारे मामले तरहिया थाना पड़ी सरका ही है। आप देख सकते हैं कि यह वीडियो में किस तरह थाना परभारी और ग्रामीनों के बीच कहा सुनी हो रही है। जिसमें तरहिया थाना परभारी खुद गरामीनों का वीडियो बनाते नजर आ रहे हैं। आप भली भाती तस्वीरों में देख सकते हैं। जिसमें देख सकते हैं। जिसमें देख सकते हैं। जिसमें देख सकते हैं। जिसमें देख सकते हैं। अगर यहां से करवाई नहीं होता है तो हम जाके पटना में धरना देंगे। आप लोगों किया है इसका हम उल्टा केस करके हम आप लोगों को फटाएगे। वीडियो करीए। जादी वीडियो करिए।